गुड मॉर्निंग बच्चों, glowofphysics में आप सबका स्वागत है। न्यूमेरिकल की इस बृहद श्रृंखला में पुनः आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आपके स्क्रीन पे लिखा है वॉल्यूम नंबर सैंतीस। इसका मतलब आपने छत्तीस वॉल्यूम जो है इस चैनल की वीडियोस का अवकुल अवलोकन कर दिया होगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आपको हमारा चैनल कैसा लगा, हम कैसे पढ़ा रहे हैं और क्या मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, इसके लिए आपकी इंतजारी रहेगी कमेंट सेक्शन में। और आपसे एक जो है विनती तो नहीं करनी चाहिए बच्चों से बच्चों, लेकिन आपसे जो है एक आग्रह है कि आप यदि हमारे चैनल पर बने हुए हैं लगातार, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दें। और यदि आप हमारे कॉन्फिडेंस को बढ़ाना चाहते हैं, आप कैसे, आप चाहते हैं कि हमारे जो हैं सर का चैनल ग्रो हो, तो प्यारे बच्चों आपके साथ बहुत सारे जो हैं विद्यार्थी होंगे जो कक्षा बारह भौतिक विज्ञान के छात्र होंगे, आप उनसे भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि सब्सक्राइबरों की संख्या बढ़ती है तो हमारा चैनल उत्तरोत्तर जो है आगे जाएगा और आगे जाने पर जो है बहुत सारे स्टूडेंट को इसका लाभ मिलेगा। और प्यारे बच्चों, आपका समय बर्बाद न करते हुए इस चैप्टर की अंतिम वीडियो की ओर आपको लिए चलता हूं। और तब तक आपने क्वेश्चन को पढ़ ही लिया होगा बच्चों, तो क्वेश्चन को एक बार मैं भी पढ़ लेता हूं बच्चों। क्या कह रहा है, हाइड्रोजन परमाणु की निम्नतम अवस्था में ऊर्जा ऋण तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, n बराबर तीन ऊर्जा स्तर की ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो n बराबर तीन दिया होगा, n बराबर दो दिया होगा, n बराबर चार दिया होगा, n बराबर पाँच दिया होगा। तो प्यारे बच्चों, बार बार आपसे आग्रह किया जा रहा है कि आप फॉर्मूला याद कर दें। अगर फॉर्मूला याद हो जाएगा तो इसमें कितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं बच्चों। तो लिए चलते हैं हाइड्रोजन परमाणु की nवीं कक्षा के लिए ऊर्जा का सूत्र। तो ई एन बराबर माइनस तेरह दशमलव छः बटे एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। प्यारे बच्चों, मैं आपको एक चीज और बताना चाह रहा हूं बच्चों, ये फॉर्मूला जो है रिडबर्ग कांस्टेंट के रूप में भी होता है बच्चों, माइनस आर एच सी बटे एन स्क्वायर ऐसा भी होता है बच्चों ये। लेकिन बच्चों यहां पर आर एच सी की वैल्यू तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है।
यहाँ से रिडबर्ग कांस्टेंट भी आप निकालते हैं, हम निकालेंगे बच्चों, ठीक है बच्चों, यहीं पर निकालेंगे। इस फॉर्मूले से रिडबर्ग कांस्टेंट का मान भी आपको एग्जाम में देता है और इसी 18वें क्वेश्चन में हम आपको दो क्वेश्चन बना के करेंगे बच्चों, रिडबर्ग कांस्टेंट भी निकालेंगे बच्चों, ठीक है ना बच्चों। तो लेकिन पहले आपको क्या निकालना है, निम्नतम अवस्था की ऊर्जा इतनी देर की है, तो मतलब n बराबर एक, n बराबर जब एक लिखेंगे तो इतना ही आएगा बच्चों। तो देखिए बच्चों, ये निम्नतम ऊर्जा E one बराबर ऋण तेरह दशमलव छह बटे एक का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा बच्चों, ऋण तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट आया ना बच्चों पहली कक्षा की ऊर्जा। तो ये निम्नतम ऊर्जा स्तर इतना है, तो n बराबर तीन। अब आपको क्या लिखना बच्चों, n बराबर कितना लिखना है, तीन लिखना है बच्चों। तो ऊर्जा कितनी हो जाएगी, आप तीन चार पाँच कुछ भी आ सकता है। तो ई थ्री बराबर ऋण तेरह दशमलव छह बटे तीन का स्क्वायर, इतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस तेरह दशमलव छः बटे तीन का वर्ग नौ इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और जब आप इसको इससे डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, कितना आ जाएगा, माइनस नौ एकम नौ हो जाएगा, चार और नौ पंजे पैंतालीस, तो one point five one electron volt इसका आंसर आ जाएगा। हमने आपसे वादा किया है कि हम आपको रिडबर्ग कांस्टेंट भी बताएंगे बच्चों, क्योंकि यहाँ पर आपको परीक्षा में ये भी पूछा जाता है। चलो बच्चों, मैं यहाँ पर इसको क्वेश्चन ही बना देता हूँ, ठीक है बच्चों, इसको क्वेश्चन ही, ये पहला, ये पहला पार्ट बना देता हूँ। ये देखिए बच्चों, ये पहला पार्ट बना दिया मैंने, ये देखिए, और मैं आपको इसको क्वेश्चन ही बना देता हूँ बच्चों। ये देखिए, रिडबर्ग, रिडबर्ग नियतांक का मान ज्ञात करो, ठीक है बच्चों। क्योंकि बच्चों क्वेश्चन पहले से ही बनाए हैं मैंने, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर क्वेश्चन बनाऊंगा तो इतना टाइम हमारा बर्बाद हो जाएगा, तो ये क्वेश्चन बना दिया बच्चों, रिडबर्ग कांस्टेंट का मान ज्ञात कर दीजिए, ठीक है बच्चों। हमने क्या कहा है, आर एच सी की वैल्यू तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है बच्चों। तो आर एच सी की वैल्यू होती है तेरह दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये देखिए बच्चों, तो हम क्या करेंगे, इसको जूल में बदल देंगे। तेरह दशमलव छः गुणा एक दशमलव छः गुणा दस की घात ऋण उन्नीस। ठीक है बच्चों, ये हमने बदल दिया बच्चों, जूल में हमने बदल दिया इसको। ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चों आर की वैल्यू कितने हो जाएगी, आर की वैल्यू ये तो बटे में चल जाएगा ना बच्चों, तो कितना हो जाएगा, तेरह दशमलव छः गुणा एक दशमलव छः, ये देखो बच्चों थोड़ा ऊपर करता हूँ, एक दशमलव छः गुणा दस की घात ऋण उन्नीस बटे कितना हो जाएगा बच्चों, एच सी। और इसकी वैल्यू याद है हमें, निकालने को कह रखा बच्चों, तो वैल्यू याद है। अगर वैल्यू याद नहीं होगी तो आपको बहुत टाइम लगेगा बच्चों, और आप जो हैं बोर्ड के उनतीस क्वेश्चनों को हल नहीं कर सकते हैं। आपको आता है फिर भी आप नहीं कर सकते हैं बच्चों, इसलिए आपको ज़्यादा नंबर लाने के लिए ट्रिक्स एंड टैक्टिक्स स्टडीज का पालन करना पड़ेगा। इसका मतलब रिडबर्ग कांस्टेंट आपके क्वेश्चन पेपर में ही दे रखा होता है, तो आप सीधे सीधे उसका मान लिख देंगे, हल नहीं करेंगे बच्चों। और मैं भी हल नहीं करूंगा बच्चों। तेरह दशमलव छः गुणा एक दशमलव छः गुणा दस की घात ऋण उन्नीस, आपको एच भी दिया रहता है, सी भी दिया रहता है, अगर नहीं भी दिया रहता है तो आपको याद करना है six point six into ten to power minus thirty four और सी की वैल्यू तीन गुणा गए दस की घात आठ। ये देखिए बच्चों इतना आ गया। तो प्यारे बच्चों आप ही हमें बताइए, अगर आप इसको हल करेंगे तो कितना टाइम लेंगे बच्चों, बताइए बच्चों। यदि आप मेरे सामने होते बच्चों तो मैं आपसे पूछता कि आप इसको कितना टाइम लेंगे, लेकिन मुझे तो ये लगता है ना बच्चों कि आप मेरे ही सामने हैं, तो आप बताइए अगर आप इसको हल करते तो आपको कम से कम पाँच छः मिनट आपको लगने हैं। तो बच्चों हमारे पाँच छः मिनट बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए सीधे सीधे रिडबर्ग कांस्टेंट का जो मान होता है वो याद करके तुरंत यहाँ पर लिख देना है। उसका मान होता है one point zero nine seven, ठीक है बच्चों, into ten raise to power seven per metre, ये आपने यहाँ पे लिख दिया बच्चों। ठीक है बच्चों, तो रिडबर्ग कांस्टेंट का मान आपको सीधे लिख देना बच्चों, ये देख लेना बच्चों, वन पॉइंट जीरो नाइन नाइन भी लिखा रहता है, लेकिन आपको एक वैल्यू इसकी याद कर देनी है बच्चों। ठीक है ना बच्चों। तो बच्चों ये रिडबर्ग कांस्टेंट का मान भी मैंने बता दिया, ये भी आपको परीक्षा में पूछा जाता है। तो बच्चों जो ट्रिक्स मैंने आपको बता रखी उसका ध्यान देंगे, आप इसको इतना लिखेंगे, उसके बाद जो याद किया है उसको लिख देंगे, जिससे कि आपका समय क्या हो जाए बच्चों, बच जाए। तो समय को बचाते हुए हम भी समय को बचाते हैं और लिए चलते हैं तुरंत जो है आपको अगले क्वेश्चन की ओर।
तो बच्चों उन्नीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे मिलता जुलता क्वेश्चन है बच्चों। हाइड्रोजन परमाणु के मूल तथा द्वितीय ऊर्जा स्तर में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग ज्ञात कीजिए। है ना बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन। तो बच्चों थोड़ा सा मैं बोहर का परमाणु मॉडल आपको बताना चाहूंगा बच्चों। बोहर का परमाणु मॉडल, मॉडल कहता है बच्चों, ये परमाणु का नाभिक है और परमाणु के नाभिक के बाहर जो है इलेक्ट्रॉन जिन कक्षाओं में घूम रहे हैं उनको कहते हैं अचर ऊर्जा स्तर। क्या कहते हैं बच्चों? अचर ऊर्जा स्तर। ये देखिए बच्चों, आप कितने भी बना सकते हैं। ये देखिए मैंने पहला बनाया है, ये देखो, ये पहला के एल एम एन। प्यारे बच्चों, अगर आपको डिटेल से जो है इसको पढ़ना है तो मेरी वीडियो बनाई है, वो आप जरूर देख लें। देखिए बच्चों, बोहर कहता है, बोहर के तीन पोस्टुलेट बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहला पोस्टुलेट है कि इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक के बाहर जिन वृत्तीय कक्षाओं में घूम रहा है उनकी ऊर्जा निश्चित होती है, ठीक है बच्चों, और उनको अचर ऊर्जा स्तर कहते हैं। और इलेक्ट्रॉन इन कक्षाओं में, इन अचर ऊर्जा स्तर या स्थायी ऊर्जा स्तरों में जब चक्कर लगाता है तो वो ऊर्जा को नहीं खोता है, ठीक है बच्चों। अगर ऊर्जा को नहीं खोएगा तो बच्चों वो निरंतर इनमें घूमता रहेगा, ठीक है बच्चों, फिक्स है इनकी ऊर्जा बच्चों, ठीक है बच्चों। लेकिन दूसरा पोस्टुलेट कहता है, एक प्रतिबंध है कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में घूमता है जिनका कोणीय संवेग, जे लिखो या एल लिखो बच्चों, जिनका कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है। ये देखो पूर्ण गुणज में एन आ गया। एन जो है बच्चों कक्षा ग्यारह में आपने पढ़ा होगा मुख्य क्वांटम संख्या, अर्थात कक्षाओं की संख्या है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब आपको किसमें निकालना है? मूल ऊर्जा स्तर। तो मूल क्या हो जाएगा? मूल ऊर्जा स्तर, मूल ऊर्जा स्तर तो पहला हो जाएगा बच्चों एन बराबर वन, ठीक है। तो कोणीय संवेग कितना हो जाएगा, माना उसका जे वन है मान लीजिए बच्चों, तो कितना हो जाएगा one into H upon two pi. तो कितना कोणीय संवेग हो जाएगा बच्चों उसका, एच अपॉन टू पाई, ठीक है बच्चों, मूल ऊर्जा स्तर। अब दूसरा द्वितीय ऊर्जा स्तर एन बराबर दो, तो कुछ भी कह सकता है, एन बराबर दो, तीन, चार, पांच, छह, कुछ भी कह सकता है। अब एन बराबर दो के लिए कोणीय संवेग फिक्स है, जे टू बराबर यहां पर दो आ जाएगा, दो गुणा गए एच अपॉन टू पाई, तो पाई से पाई, सॉरी दो से दो कैंसिल, तो कितना हो जाएगा बच्चों एच अपॉन पाई, इतना कोणीय संवेग हो जाएगा बच्चों।
ठीक है, अगर तीसरी कक्षा कहेगा तो यहाँ पर तीन आ जाएगा, चौथी कहेगा तो चार आ जाएगा, पांचवी कहेगा तो पांच आएगा। तो बच्चों कितने क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बोहर का परमाणु मॉडल मैंने दो पोस्टुलेट इसमें बता दिया। तीसरा पोस्टुलेट भी बताना चाहूंगा। देखिए बच्चों, परमाणु में इलेक्ट्रॉन जो है क्या है, जिन ऊर्जा स्तरों में घूम रहा है उनकी ऊर्जा फिक्स है और वो उसी में निरंतर घूमता रहता है। लेकिन यदि परमाणु को बाहर से ऊर्जा दे, दी जाती है तो इलेक्ट्रॉन जो है किसी भी उच्च ऊर्जा स्तर में चला जाता है और वहां दस की घात ऋण आठ सेकंड रहने के बाद जब नीचे आता है तो उस ऊर्जा को विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में विसर्जित करता है बच्चों। ये तीसरा पोस्टुलेट है बच्चों। लेकिन इसको अधिक जानकारी के लिए आपको हमारी वीडियो देखनी होगी बच्चों, उसमें मैंने आपको इसको डिटेल से समझा रखा है बच्चों। तो लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। आपके मोबाइल स्क्रीन पे यह है बच्चों, छोटा क्वेश्चन है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी की द्वितीय रेखा का तरंगदैर्ध्य रिडबर्ग नियतांक आर के पदों में ज्ञात करना। आपको हल नहीं करना है, रिडबर्ग कांस्टेंट के रूप में उसको निकालना है बच्चों। तो लिए चलते हैं आपको बामर श्रेणी पे। तो वन अपॉन लैम्डा बराबर आर, वन अपॉन टू का स्क्वायर। बामर के लिए पहली कक्षा दो निर्धारित है, तो जब पहली कक्षा दो निर्धारित है तो दूसरी कक्षा क्या हो जाएगी बच्चों, एन बराबर तीन होगा, एन बराबर चार होगा, एन बराबर पांच होगा, एन बराबर छह होगा। आपको क्या निकालना है, द्वितीय रेखा। तो द्वितीय रेखा कौन हो जाएगी बच्चों, एन बराबर तीन पहली, एन बराबर चार दूसरी। तो एन बराबर चार आपकी दूसरी रेखा होगी। तो one upon lambda two, two इसलिए लिख रहा हूं दूसरी रेखा के लिए, ठीक है ना बच्चों। तो कितना हो जाएगा बच्चों, आर एक बटे दो का स्क्वायर ऋण एक बटे चार का स्क्वायर दूसरी रेखा के लिए, बामर की दूसरी रेखा के लिए, ठीक है ना बच्चों। तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन लैम्डा टू बराबर आर, एक बटे दो का वर्ग हो जाएगा एक बटे चार, एक बटे चार का वर्ग हो जाएगा एक बटे सोलह। ये देखिए बच्चों, ऊपर कर रहा हूं मैं, देखिए। तो दोनों का एलसीएम अगर मैं लेता हूं, चार और सोलह का एलसीएम तो सोलह ही हो जाएगा बच्चों, चार चौको सोलह ऋण एक, तो कितना आ गया बच्चों, <coughs> सॉरी बच्चों, वन अपॉन लैम्डा टू बराबर हो जाएगा थ्री आर, थ्री आर बटे सिक्सटीन। तो आपने लैम्डा टू निकालना है, तो लैम्डा टू कितना हो जाएगा बच्चों, सिक्सटीन अपॉन थ्री आर। और वो कह भी रहा है कि आपको कि आपको किसके पदों में ज्ञात करना है, रिडबर्ग कांस्टेंट के पदों में ज्ञात करना है। तो ये इसका आंसर आ जाएगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर के अंतिम क्वेश्चन की ओर मैं आपको लिए चलता हूं। तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन लेके आया हूं और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों। ये मेरे अनुभव के आधार पर ये क्वेश्चन आपको बहुत बार बोर्ड में पूछा गया है। ठीक है बच्चों, ऐसा क्वेश्चन मैंने इससे पहले भी आपको बता दिया है। बामर श्रेणी की प्रथम रेखा का तरंगदैर्ध्य पैंसठ तिरसठ है, इस श्रेणी की दूसरी रेखा का तरंगदैर्घ्य ज्ञात कीजिए। पहली रेखा का तो दे रखा है और दूसरी रेखा का आपने ज्ञात करना है। तो बामर श्रेणी, बामर श्रेणी के लिए क्या होता है, one upon lambda is equal to R, एक बटे दो का वर्ग फिक्स है, ऋण एक बटे एन का वर्ग, और यहाँ पर एन कितना हो जाएगा बच्चों, तीन चार पाँच छः। ये देखो बच्चों, अब आपको दिया क्या है, आपको क्या दिया है, लैम्डा वन आपको दिया है पहली रेखा का। ये देखो बच्चों पैंसठ तिरसठ ही होता है बच्चों। ये देखो बच्चों एंगस्ट्रॉम। आपको ज्ञात क्या करना है, दूसरी रेखा लैम्डा टू आपको ज्ञात करना है बच्चों। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, पहली रेखा का निकाल देंगे। वन अपॉन लैम्डा वन बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, आर, एक बटे दो का वर्ग ऋण एक बटे तीन का वर्ग, तो कितना हो जाएगा बच्चों, आर, एक बटे दो का वर्ग कितना हो जाएगा, एक बटे चार, एक बटे तीन का वर्ग एक बटे नौ। अब हम इन दोनों का क्या ले लेंगे बच्चों, एलसीएम ले लेंगे, वन अपॉन लैम्डा वन। ठीक है बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, दोनों का एलसीएम कितना आया बच्चों, छत्तीस आया। यहाँ पर कितना हो जाएगा नौ, यहाँ पर कितना हो जाएगा चार, इतना आर, तो कितना हो गया बच्चों, फाइव आर बटे थर्टी सिक्स। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों यहाँ पर ये या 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 लैम्डा वन ज्ञात कर दीजिए। लैम्डा वन कितना हो जाएगा बच्चों, thirty six upon five R, ये हमने निकाल दिया है इक्वेशन नंबर वन। ये देखिए, अब इक्वेशन नंबर टू हमने दूसरी रेखा निकालनी है, वन अपॉन लैम्डा टू बराबर आर, एक बटे दो का वर्ग तो वही रहेगा, और यहाँ कितना हो जाएगा बच्चों, अब कितना हो जाएगा, यहाँ तो तीन पहली रे, पहली रेखा है तो चार हो जाएगा, चार का वर्ग। ठीक है बच्चों, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, आर एक बटे दो का वर्ग चार हो जाएगा और ऋण एक बटे कितना हो जाएगा बच्चों, सोलह हो जाएगा। ये देखिए, तो अब कितना हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन लैम्डा टू बराबर आर। ये देखिए बच्चों, चार और सोलह का एलसीएम सोलह ही हुआ, चार चकू सोलह, सोलह कम सोलह, तो कितना आ गया बच्चों, थ्री आर बाई कितना आ गया, सिक्सटीन आ गया। ये देखिए, तो लैम्डा टू कितना हो जाएगा, लैम्डा टू कितना हो जाएगा बच्चों, सिक्सटीन बाई थ्री आर हो जाएगा। ये देखिए बच्चों, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू आपको दिखाई दे रहे हैं, ये तो आपको दे रखा है बच्चों। तो lambda one upon lambda two बराबर कितना हो जाएगा, lambda one upon lambda two दिखाई दे रहा है बच्चों आपको, thirty six by five R divided by sixteen by three R, ये हो जाएगा आपका thirty six into three R divided by sixteen into five R. R से आर आपका कैंसिल हो गया। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों, तो lambda one upon lambda two कितना आया, ये देखिए बच्चों, तो यहाँ पर लैम्डा टू, अब बस अब मल्टीप्लाई कर देंगे आप, लैम्डा टू को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो lambda two into thirty six into three बराबर lambda one into sixteen into five. ठीक है ना बच्चों, अब लैम्डा टू ज्ञात करेंगे, लैम्डा वन आपको दे रखा है, लैम्डा टू कितना हो जाएगा, lambda one into sixteen into into five, है ना बच्चों, ये देखो, और बाई कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टी सिक्स इंटू थ्री, है ना बच्चों। अब आपको लैम्डा वन का मान दे रखा है पैंसठ तिरसठ, उतना ही होता है बच्चों, पैंसठ तिरसठ गुणा गए सोलह गुणा गए पाँच डिवाइडेड बाय छत्तीस गुणा तीन। ठीक है बच्चों, आप इसको हल करेंगे, दूसरी रेखा को आपको याद नहीं होगा, तो लैम्डा टू जो आ जाएगा बच्चों इसके लिए वो आ जाएगा आपका, आपने क्या निकालना है बच्चों इसमें, दूसरी रेखा का तरंगदैर्ध्य निकालना है, अड़तालीस इकसठ आ जाएगा बच्चों, अड़तालीस इकसठ एंगस्ट्रॉम आ जाएगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आपने इस चैप्टर के सारे न्यूमेरिकल्स कर दिए हैं और आशा करता हूं कि आपको जो है समझ में आ रहा होगा। और यदि जो है बच्चों आपको चैनल ठीक लग रहा है तो बार-बार आपसे कहा जा रहा है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दें। और अगली वीडियो जो है जो मैं न्यूमेरिकल की बताऊंगा वो रेडियो एक्टिवता पर बनानी है बच्चों। तो तब तक के लिए जो है बच्चों आप अपना ख्याल रखें और बोर्ड की परीक्षाओं को तैयारी करें।
और अगली वीडियो की प्रतीक्षा में और चैनल पर बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।